हेलो एवरीवन वेलकम अगेन टू लर्ण विर्देतीमन आजम करने वाले हैं RTE 2009 शिक्षा का अधिकार अधनियम 2009 इससे संबंदित कुछ कोश्चन करने वाले हैं आप लोगों ने बहुत अच्छे से लास्ट वीडियो देखें उनके आप लोगों ने आंसर भी दिये हैं सबी बच्चों ने दिये हैं कुछ बच्चे तो बहुत जादा अच्छे तरीके से आंसर देते हैं और 15 आउट और 15 जो है वो मार्क्स लेते हैं इसका मतलब आप चेक्ट में most important है इस topic को आप बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं तो यह topic जो है आपके चाहे हिंदी सिक्षन हो आपके बाल विकास हो बाल विकास के अंदर तो यह topic आपके 5th unit में ही दिया हुआ है सामाजिक अध्यन हो इंग्लिस में भी ठीक है topic यही रहता है इंग्लिस में भी संस्क्रेट में भी हर जगे आपका यह topic जो है important रहता है आप teaching exam देंगे तो वहाँ पर यह topic अगर आपने नहीं पढ़ा है तो इसको पढ़ लेना क्योंकि यहां से प्रश्ण जो है वो आता ही है और आपको इसके बारे में knowledge होने ही चाहिए आप लोग teacher बढ़ने वाले हैं तो चलिए start करते हैं सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की अंतरगत केंद्र और राज्य सरकारों के मध्यकोस की सांजेदारी अनुपात है 25 अनुपात 75, 50 अनुपात 50, 55 अनुपात 45 या 45 अनुपा अनुपात जो है वह कितना है पटापट से सोचिए इसका सही उत्तर तो क्या रहने वाला है इसका सही आंसर आप लोग अपना आंसर लगाईए तो यहां पर जो आंसर रहेगा वो राइट रहेगा केंद्र द्वारा पच्पन और राज्य सरकार के द्वारा 45 इन दोनों की सांजेदारी जो है कितनी है केंदर सरकार द्वारा पचपन और राजे सरकार द्वारा पैता लिस ठीक है इस चीज को आप लोग याद रखिएगा देखिए सिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 जो है इसमें सभी बालक बालिकाओं को निशल्क और अनिवार्य प्रात्मिक सिक्षा प्रदान क पुछा जा सकता है प्रात्मिक माध्य में किया उच्च माध्य में ठीक है तो याद रखिएगा प्रात्मिक सिक्षा के लिए और वहीं अगर हम बात करें कि राजे सभाद्वारा इसे 20 जुलाई 2009 को पारित किया गया वहीं लोक सभाद्वारा 4 अगस्त 2009 को ही पारित किया ठीक है ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा इसके अंतरगत सम्विधान का अनुछेद आपने 21A या 21A पड़ा होगा इसके अंतरगत बच्चों को निशुल्क और अनिवादे सिक्षा के मूल अधिकार को जो प्रावधान है वो किया गया है जिसते की बच्चों को free education म की संख्या होगी 5, 4, 7 या 2 तो कितनी होगी तो यहां पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा बिल्कुल सभी की तयारी जो है वो बिल्कुल बेस्ट है और क्या है अंसर रहेगा 5 200 बालकों पर सिक्षकों की संख्या कितनी होगी 5 होगी नेक्स्ट है question 3 निश्चूल के एवं अनिवारे सिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 को लोगसभा में पारित किया गया तो अभी आप लोगों के याद होगा 4 अगस्त 2009, 6 अगस्त 2009, 3 अगस्त 2009 या 5 अगस्त 2009 तो अभी-अ तो आपके एग्जाम में चाहे निश्चूल के एवं अनिवारे सिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 आजाए या राइट टू टीचर एजूकिशन 2009 आजाए ठीक है तो एक ही बात है या आर्टीई 2009 आजाए तो यहां अंसर होगा लोगसभा में पारित 4 अगस्त 2009 को वहीं इससे पहले राज्य सभा में 20 जुलाई 2009 को पारित किया गया और अगर बात करें कि पूरे देश में एक अप्रेल 2010 को लागू किया गया था ठीक है पहले जम्मू कस्मीर को छोड़ दिया गया था लेकिन अब उसको भी शामिल किया गया है निश्चूल को अनिवारे सिक्षा दिक को लोग सभा में चार अगर्स 2009 25 प्रतिशत आरक्षित सीटों पर 6-14 वर्स के बच्चों से 30 वसूलने पर निशी स्कूलों पर जुर्माना लगेगा कितना लगेगा 20 का 20 गुना 15 गुना 30 का 10 गुना या 30 का 5 गुना तो सभी धाराएं जो है वो आप लोगों ने याद कि होंगी तो फटाफट से सोचिए इसका सही आंसर क्या रहने वाला है तो आप लोगों ने लगा लिया होगा चलिए इसका सही आंसर जो है वो देख लीजिए 30 का 10 गुना ठीक है जो प्राइविट स्कूल है इन पर जु अरली बात यह कि जो धारा तीन है उसके अंतरगा तो सभी बच्चों को अनिवार्य प्रारंबिक सिक्षा जो है वो प्रदान की जाएगी प्री एजुकेशन किसी भी बच्चे से कोई भी सुल्क या राशी नहीं लिजाएगी ठीक है तो इसी लिए जुर्माने का प्राप अगला है RTE 2009 की तहत आम नागरिक को क्या अधिकार दिये गए है इसकूलों की सिकायत का अधिकार जो बच्चों को सिक्षा देने से इनकार कर रहे हैं विध्याले किसो विधाओं को रोकने का अधिकार विध्याले बंद करवाने का अधिकार या उप्रोप्त में से कोई न करवाने का अधिकार है उनको या विध्याले की सुविधाओं को रोकने का अधिकार है या इसकूलों की सिकायतों का अधिकार जो बच्चों को सिक्षा देने से इंकार कर रहे हैं तो यहां पर उचित उत्तर क्या रहने वाला है तो यहां पर जो आंसर रहेगा बिलकुल option A रहेगा कि स्कूलों की सिकायत का अधिकार जो बच्चों को सिक्षा देने से इनकार कर रहे हैं तो बिलकुल आमनागरिक जो है वो स्कूलों की शिकायत जो है वह है कर सकता है next है question 6 बिना RTE 2009 देखिए कहीं कहीं पर आपको RETB 2009 ऐसे लिखा हुआ मिलेगा ठीक है लेकिन आप लोग पढ़िएगा RTE 2009 इसके दहत बिना सरकारी माननेता वाले स्कूलों के लिए क्या सजार निर्धारित है जिन स्कूलों ने माननेता नहीं ले रखी है स्कूल बंद करना, पचास अजार का जुर्माना, माननेता प्रदान करना या पहली बार एक लाक रुपे जुर्माना तो जिन स्कूलों ने सरकारी माननेता नहीं ली है तो RTE 2009 के तहत क्या प्राबधान है तो यहां जो आंसर रहेगा, यहां रहेगा कि वहां पहली बार एक लाक रुपे जुर्माना जो है वह है उन स्कूलों के लिए लगाया जाएगा, ठीके जुर्माना उनको देना होगा किसी ग्रामीड या शहरी चेत्र में विध्याले नहीं है तो बच्चों को सिक्षा की जिम्मेदारी किसकी होगी माता-पिता की, छात्रों की स्वैम की, सरकार की या समाज की तो सोचे इसका सटी गुत्तर क्या होना चाहिए तो यहां जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा कि स्कूल ही नहीं है, तो जिम्मेदारी जो है वो किसकी है, सरकार की ठीक है और जब विध्याले बन जाता है, तो उसके बाद माता-पिता की जिम्मेदारी है कि वह सिक्षा के लिए बच्चों को स्कूल में एड्मिशन करवाए RTE 2009 के तहट अध्यापकों के प्रैस्ट्रिक्षन के लिए मानकों का विकास वा लागू करने का अधिकार किसे होगा राज्य सरकार को, इस्थानिय निकाय को, केंद्र सरकार को या उस विध्याले को तो यहां बिल्कुल इस प्रस्ट्र है, यह है कि सबसे पहले प्रैस्ट्रिक्षन के लिए जो मानक हैं, उनको लागू कौन करेगा? केंद्र सरकार ठीक है? याद रखना है सबसे पहले या दिकार किसको है? केंद्र सरकार को कोशिन नाइन है, नवी करण अनुसंधान योजना निर्मान हितू राज्य सरकार को तक्नीकी वसंसादन कौन उपलप्त करवाएगा? इस्थानिय निकाय, विध्याले, समाज या केंद्रिय सरकार फटा फट से इसका आंसर लगाएगे कि नवी करण अनुसंधान योजना के निर्मान हितू राज्य सरकार को किसको राज्य सरकार को? तक्नीकी वसंसादन कौन उपलप्त कराएगा? तो सबका ही आंसर यहाँ पर सही रहेगा और वो क्या रहेगा? यहाँ आंसर रहेगा केंद्रिय सरकार कुशन 10 है, आर्ट यी दोहजान नौ के तहट सरकार की करतव्य है 6-14 वर्ष के प्रतेक बालक को निशुल्ग वा अनिवारे सिक्षा उपलप्त कराना आसपास में विध्याले की उपलप्दता कराना सरकार धारा 4 में वे निर्दिष्ट विशेज प्रैसिक्षन सुबिधा उपलप्त कराना या उप्रोक्त सभी तो यहां पर जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा कि ये सब ही जो हैं सरकार की करतव्य हैं कि वो निशुल्ग अनिवारे सिक्षा उपलप्त कराई प्राथमिक सिक्षा 6-14 वर्ष के बच्चों को आसपास में विध्याले की जो है वो उपलप्त ता यह भी करतव्य है सरकार का और देखिए धाराचार जो है वो ये भी कहती है कि बच्चों को सर्वप्रथम उनकी आयू के अनुरूप कक्षा में दर्ज कराया जाए उनका एड्मिशन जो है वो उनकी आयू के अनुरूपी होना चाहिए नेक्स्ट है कोश्चन 11 RTE 2009 की अनुसार विद्याले प्राप्त अनुदान का कितना प्रतिशत निशूल्क वा अनिवारे सिक्षा पर खर्च करेगा पचास प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या दस प्रतिशत तो जो स्कूल है, वह प्राप्त अनुदान का कितना पर्सेंट इस सिक्षा पर खर्च करेगा किस सिक्षा पर? निशूल्क वा अनिवारे सिक्षा पर तो यहां पर जो आंसर रहेगा वो ये रहेगा कि स्कूल जो है वह 25 परसेंट ठीक है 25 परसेंट निश्वल खवार्निवारे सिक्षा पर खर्च करेगा चलिए नेक्स्ट है कोश्चन 12 आर्टीई दोजार नौ में शारेरिक तंड एवा मानसिक उत्पीडन का क्या प्रतिशेद है उत्पीडन पूर्ण रूप से प्रतिबंदित है उत्पीडन आंशिक रूप से प्रतिबंद है ऐसा कोई प्राभधान इसमें नहीं है या उप्रो तो यहां पर देखिए इसके तहत किसके तहत आंसर रहेगा उत्पीडन पूर्ण रूप से प्रतिबंदित है अगर हम बात करें कि धारा 17 की तो इसमें लिखा गया है कि विध्याले में बच्चे को ना तो शारेरिक रूप से प्रतारित किया जाएगा और ना ही मानसिक तो यह धारा 17 जो है वो यही कहती है और अगर इन नियमों का पालन जो है वह एक टीचर नहीं करता है तो उसके विरुद जो है वो कारवाई की जाएगी नेक्स्ट है 13 कुशन 8 E 2009 के तहट गठित होने वाली विध्याले प्रबंद समिती के लिए क्या प्रावधान है इसके 3-4 सदस्य माता पिता या संरक्षक होंगे समिती को 50% सदस्य महलाएं होंगी और प्रोक्त दोनों या इन में से कोई नहीं तो जो विध्याले प्रबंद समिती है उसके लिए क्या प्रावधान है तो यहाँ पर जो आंसर है वो बिलकुल क्या रहेगा option A और D दोनों ही सही है कि इसके 3-4 सदस्य माता पिता या संरक्षक होंगे और समिती को 50% जो है उसमें महलाएं जो है वह होंगी next है 14 question विध्याले प्रबंद समिती के क्या कारे है तो अब कारे देखिए विध्याले की कारेकरण को मौनीटर करना तिकास योजना तयार करना वा सिफारिस करना ऐसे अन्य करत्यों का पालन करना जो विहित किये जाएं या उपरोक्त सभी विध्याले प्रबंद समिती के क्या कारे हैं तो यहां पर जो एकदम सटी का अंसर यही है कि विध्याले के जो भी कारेवाही है कारेकरण है इसको मौनीटरिंग करना विकास योजना तयार करना सिफारिस करना और जो भी कारे किये जा रहे हैं उनका उचित तरीके से पालन करना यह सभी विध्याले प्रबंद समिती के कारे होते हैं नेक्स्ट है कुश्चन 15 आर्ट यह दो जार नो के तहत अध्यापकों का करतव्य है विध्याले में नियमित्व समय पर उपलब्त होना पाठे करम संचालन उसे पूरा करना ऐसे अन्य करतव्यों का पालन करना जो विध्य किये जाए या उप्रोक्त सभी तो यहां पर देखिए सबसे सही उत्तर क्या रहने वाला है यह सभी जो है यह अध्यापकों की करतव्य हैं कि वो विध्याले में नियमित्व और समय पर उपलब्त हो इसके अलावा शिक्षण के लिए एक सब्ता हमें जो कारे के घंटे हैं वो कितने निर्धारित किये गए हैं 45 घंटे ठीक है शिक्षण के लिए एक सब्ता में नियुनतम कारे के 45 घंटे होते हैं तैयारी के घंटे जो है वह भी इसी में शामिल होते हैं और इसके अलावा टीचर जो है इसको फिधाले में बच्चों की आने के समय से एक गंटा पहले आना भी है और बच्चों के जाने के एक गंटे बाद उन्हें जाना है। ठीक है? ये है टीचरों के लिए करत हुए। पाठे करम संचालन और उसे पूरा करना यह भी टीचर का दायत्व है कि पाठे करम को वो उचित समय पर पूरा करवाए ठीक है और इसके लिए बच्चों के उपर बर्डन जो है वह भी नहीं डालना है ऐसे अन्य कर्तव्यों को पालन करना जो विहित किये गए और बाकी और जैसे कि बच्चों को चिंता मुक्त बनाना बालक का सरवांगी विकास करना ठीक है और सतत और व्यापक मुल्यांकन जिसकी हम पहले बात कर चुके हैं यह करना इसके अलावा बाल केंद्रित क्रिया कलापों खेल द्वारा टीचिंग कराना सार्जिक और मानसिक योगता का विकास करना ठीक है शिक्षा का माध्यम जो है जहां तक हो सके वालक की जो मात्रभासा है तो अच्छे तरीके से समझ सके यह सबी जो है वह अध्यापक के कर्तविया होतें हैं इसके अलावा जो है एक चीज और भी याद रखिएगा कि भारत जो है वह सिक्षा को बच्चों के लिए मौलिक अधिकार के रूप में घोसित करने वाला विश्व का 135 देश है इस चीज को भी आप याद रखिएगा तो यहां तक हमने RTE 2009 के question कर लिए है जो कि आपके exam में आ सकते हैं इन्हीं को आप बार बार रिवाइस करिएगा यह topic जो है यहां complete हो जाता है और कुछ प्रमुक जो धाराएं हैं उनको आप याद रखिएगा जैसे कि धारा 3 जो यह कहती है कि अनिवारे प्रारंबिक सिक्ष प्रदान करना और किसी भी बच्चे से कोई शुल्क नहीं लेना यह कहती है धारा 3 धारा 4 क्या कहती है कि बच्चे जो है उनकी जो उम्र है उनकी अंडरूप ही उनकी क्लास में admission करवाना यानि कोई बड़ा बच्चा बीच में अगर उसकी पढ़ाई छोड़ गई है तो उ transfer certificate है सानंतरन प्रमान पत्र है वो तुरंत प्रदान करने का दायत वो जो है उस विद्याले के principle को होगा यह धारा 5 कहती है यह एक यह important है धारा 3, 4 और 5 इसके अलावा जो धारा 14 है जिसमें अगर बच्चे के पास उसका birth certificate नहीं है फिर भी उस बच्चे को school में admission से इंकार नहीं कर सकता वो school यह धारा 14 कहती है ठीक है और धारा 16 जो है वो क्या कहती है कि किसी भी बच्चे को किसी कक्षा में रोका नहीं जाएगा और नहीं उसे class से जो है school से है वो बाहर किया जाएगा धारा 17 जो मैंने अभी question के format में आपको बताई कि school में बच्चे को नहीं तो salary group से प्रताडित किया जाएगा नहीं मांसिक रूप से प्रताडित किया जाएगा और अगर कोई teacher ऐसा करता है तो धारा 24 के तहए तो उसके उपर कारवाई होगी धारा 30 क्या कहती है कि अध्यापक को बच्चे का learning record रखना जो है वो अनिवार्य है तो यह सारी चीज़ां जो है वो आपको बिलकुल याद होनी चाहिए रटी होनी चाहिए आपके exam के according चलिए तो यह चीज़ जो है वो आप चाहे 1st grade का exam देंगे 3rd grade का देंगे 2nd grade का देंगे वहाँ पर आपका यह क्योंकि teaching से related है यह teacher के लिए जरूरी है यह तो यह चीज़ जो है वो आपको बह अधर आप लोग सही कर सकें मिलते हैं next वीडियो में thank you